जब बीरबल बना बच्चा एक बार की बात है बीरबल को दरबार आने में देरी हो गई राजा अकबर बेसबरी से बीरबल का इंतजार कर रहे थे जैसे ही बीरबल दरबार में पहुँचे अकबर ने उनसे देरी का कारण पूछा बीरबल कहने लगे कि आज जब वो घर से निकल रहे थे तो उनके छोटे छोटे बच्चों ने उन्हें रोक दिया और कहीं न जाने की जिद करने लगे किसी तरह बच्चों को समझा बुझा कर निकलने में ही देरी हो गई राजा को बीरबल की इन बातों पर बिल्कुल यकीन नहीं हुआ उन्होंने सोचा कि बीरबल देर से आने का जूठा बहाना कर रही है उन्होंने बीरबल को कहा कि बच्चों को मनाना इतना भी कठिन काम नहीं है अगर वे ना माने तो थोड़ा डांट डपट कर उन्हें शांत किया जा सकता है वहीं, बीरबल इस बात से परिचित थे कि बच्चों के मासूम सवालों और जिद को पूरा कर पाना बेहद मुश्किल होता है जब अकबर इस बात से संतुष्ट न हुए तो बीरबल को एक उपाय सुझा उन्होंने राजा के सामने एक शर्त रखी उन्होंने कहा कि वो इस बात को सिधा कर सकते हैं कि छोटे बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन इसके लिए उन्हें एक छोटे बच्चे के जैसे व्यभार करना होगा वर राजा को उन्हें समझाना होगा राजा इस शर्थ के लिए तैयार हो गए अगले ही पल बीरबल एक बच्चे के जैसे चिलाने और रोने लगे राजा ने उन्हें मनाने के लिए उन्हें अपनी गोद में उठा लिया बीरबल गोद में बैठकर राजा की लंबी मूचों से खेलने लगे कभी वे बच्चों की तरह मूँ बिगारते तो कभी मूचों को खीचने लगते अभी तक राजा को कोई आपत्ती नहीं हो रही थी जब बीरबल मुझों से खेल कर ठक गए तो गन्ना खाने की जिद करने लगे राजा ने बच्चा बने बीरबल के लिए गन्ना लाने का आदेश दिया जब गन्ना लाया गया तो बीरबल ने नई जिद पकड़ ली कि उन्हें छिला हुआ गन्ना चाहिए एक सेवक द्वारा गन्ने को छिला गया अब बीरबल जोर जोर से चीखने लगे कि उन्हें गन्ना छोटे छोटे तुकडों में कटा हुआ ही चाहिए उनकी जिद को पूरा करने के लिए गन्ने को छोटे छोटे तुकडों में काटा गया जब राजा ने इन तुकडों को बीरबल को खाने के लिए दिया तो बीरबल ने उन तुकडों को जमीन पर फिक दिया राजा को यह देखकर बहुत गुस्सा आया उन्होंने गुसे से बीरबल से पूछा, तुमने गन्ने को नीचे क्यों फेका, चुपचाप से इसे खालो, डांट सुनकर बीरबल अब और भी जोर से रोनेव चीखने लगे, अकबर ने प्यार से पूछा, कहो बीरबल, तुम क्यूं रो रहे हो, बीरबल ने जवाब दिया मुझे अब छोटा नहीं एक बड़ा गन्ना चाहिए। अकबर ने उन्हें एक बड़ा गन्ना लाकर दिया, लेकिन बीरबल ने उस बड़े गन्ने को हाथ तक न नहीं लगाया। अब राजा अकबर का गुस्सा बढ़ रहा था। उन्होंने बीरबल से कहा कि तुम्हारी जिद के अनुसार तुम्हें बड़ा गन्ना लाकर दिया गया है, तुम इसे ना खाकर रोक्यू रहे हो। बीरबल ने जवाब दिया, मुझे इनी छोटे छोटे तुकरों को जोड़कर एक बड़ा गन्ना खाना है। राजा ने बीरबल की इस जिद को सुनकर अपना सिर पकड़ लिया और अपनी जगें जाकर बैठ गए। उन्हें परिशान देखकर बीरबल ने बच्चा बनने का नाटक खत्म किया और राजा के समक्ष गए। उन्होंने राजा से पूछा, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि बच्चों को समझाना यकिनन एक मुश्किल काम है। राजा ने हामें सिर हिलाया और बीरबल को देख मुस्कुराने लगे। सीख, इस कहानी से हमें यह जानने को मिलता है कि बच्चे बहुत मासूम होते हैं। अक्सर हम उनके नादान सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें प्यार से समझा करवा ने कुदाहरन देकर उनकी जिद्व जिग्यासा को शांत किया जा सकता है।